accenture से ऑफर पाने के टोटल सिक्स टिप्स मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। सेवन देने वाला था, लेकिन आप फिर से कमेंट करोगे थाला फॉर नो रीज़न। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, सिक्स टिप्स क्या होने वाली है जहाँ से आपको ऑफर लेटर मिलने के चांसेस ज़्यादा है। आपने सुना है ना भाई, एग्ज़ाम अच्छा गया, इंटरव्यू अच्छा गया, फिर से accenture का ऑफर नहीं मिला, क्या accenture सबके साथ मजाक कर रही है, क्या फेक इंटरव्यूज़ वो कंडक्ट करा रही है, किसी को भी सिलेक्शन नहीं भेज रहा। भाई सिलेक्शन तो भेज रहा है, लेकिन किसको भेज रहा है वहीं इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्या मिस्टेक्स आप कर सकते हो वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एंड जो भी सिक्स टिप्स होने वाला स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे। चलिए first of all first tip जो भी होने वाली है दोस्तों कम्युनिकेशन राउंड की, आप इसको इग्नोर करते हो। क्यों इग्नोर करते हो? क्योंकि आपको किसी ने बोला हुआ है कि ये नॉन एलिमिनेशन राउंड है। नॉन एलिमिनेशन राउंड तो है, लेकिन दोस्तों समझ लीजिए आपने कम्युनिकेशन राउंड दिया, उसमें आपका स्कोर 15 जनरेट हो गया। टोटल ओवरऑल आपने एग्जाम और इंटरव्यू का स्कोर 70 किया है, 70 और 15 हो गया 85। और एक बंदा जिसने कम्युनिकेशन राउंड नहीं दिया क्योंकि वो समझा कि ये नॉन एलिमिनेशन राउंड है, तो उसका स्कोर कितना हुआ, 70 हुआ, ओनली एग्जाम्स और इंटरव्यूज़ का। तो यहाँ पर ऑफर किसको जाएगा, आपको जाएगा ऑब्वियसली, क्योंकि आपका स्कोर 85 है। सो ओवरऑल सिलेक्शन में कम्युनिकेशन राउंड बहुत ही मैटर करता है। नाइट ट्वेल्थ के बाद ही देना है। उसका एक वीडियो है यूट्यूब पे जो मैंने ही बनाया है, अराउंड 90,000 स्टूडेंट्स ने उस वीडियो को देखा है एंड उसके कमेंट में जाके देखिए कितना यूजफुल हुआ है वो स्टूडेंट्स को, एंड आप भी जाकर वो वाला वीडियो देखिए, बहुत ही एफर्ट्स है उस वीडियो में। ऑब्वियसली इस वीडियो में भी बहुत एफर्ट है। लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे ही क्लासिक Technology के साथ जुड़े रहिए। टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा, व्हाट्सएप ग्रुप मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। लेटेस्ट जॉब अपडेट्स और करियर गाइडेंस के लिए आप वहां पर ज्वाइन हो सकते हो। ये हो गया दोस्तों कम्युनिकेशन राउंड के बारे में। सेकंड का जो भी टिप है ना, ये आपको S A S A and P A D A दोनों रोल के लिए थोड़ा सा डिफरेंट है। एस ए एस ए रोल वालों आपके सूडो कोड सेक्शन में आप अच्छे से परफॉर्म कर नहीं पाए तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अगर सिलेक्शन इंटरव्यू तक जाओगे तभी ऑफर लेटर नहीं मिलेगा। आपका सूडो कोड सेक्शन टॉप पे होना चाहिए एस ए एस ए वालों के लिए, एंड पी ए डी ए वालों के लिए इंक्लूडिंग सूडो कोड एंड आपका कोडिंग सेक्शन में दोनों प्रॉब्लम्स को with all test cases pass होने चाहिए। अगर आपने एक ही problem with all test cases आपने पास किया है तो 50% चांसेस यहाँ पर आपके जाएंगे ऑफर लेटर आने के। तो बचे कितने, ओनली 50% चांसेस, मतलब 50-50 हो गया भाई, आएगा कि नहीं। अगर आपने दोनों कोडिंग क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है, सारे टेस्ट केसेस को क्लियर किया है, तो बहुत ही हाई चांसेस है आपको ऑफर आने के, आपका इंटरव्यू एवरेज भी जाता है। तो समझ लीजिए इस बात को, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स इग्नोर करते हैं और कोई बताता भी नहीं आपको, क्योंकि कोई बताने के लिए उनको तो एक्सपीरियंस होना चाहिए ना। क्योंकि मैं लास्ट वन ईयर से accenture के एग्जाम पैटर्न्स को एनालाइज कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को हेल्प कर रहा हूँ, one is to one guidance provide कर रहा हूँ एंड बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को जिनका ऑफर लेटर मिला है उनसे कंसल्ट करके उनका जो भी डेटा एनालाइज करके जिनको ऑफर नहीं मिला लेकिन सारे राउंड अच्छे गए हैं उनका डेटा एनालाइज करके भाई ये वीडियो बनाने वाला हूँ, तो आपको हेल्पफुल बहुत होने वाला है। ठीक है, समझ गए, दोनों कोड सॉल्व होनी चाहिए। एंड यहाँ पर लैंग्वेज प्रायोरिटी समझ लीजिए, अगर आपने जावा में किया है, दोनों कोड को एग्जीक्यूट किया है, बहुत चांसेस है सिलेक्शन होने के।
अगर आपने जावा में कोड लिखा है, single code with the all test cases execute हुआ है, फिर भी सिलेक्शन के चांसेस है। एंड सेकंड प्रियोरिटी है दोस्तों सी प्लस प्लस की। अगर आपने सी प्लस प्लस में सिंगल या डबल दोनों कोड ऑल टेस्ट केसेस में एग्जीक्यूट किया है, फिर भी सिलेक्शन के चांसेस के। थर्ड प्रियोरिटी है दोस्तों पाइथन की। अगर आपने दोनों कोड को विथ ऑल टेस्ट केसेस आपने एग्जीक्यूट किया है, फिर भी आपको सिलेक्शन होने के चांसेस कम है। इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ जब भी आप कोडिंग एग्जाम देने जा रहे हो पैकेज एप्लीकेशन डेवलपमेंट एसोसिएट की, फर्स्ट लैंग्वेज जावा प्रेफर कीजिए, सेकंड सी प्लस प्लस, देन आप सिलेक्ट कर सकते हो पाइथन। एंड ये सब कुछ होने के बाद दोस्तों ये तो सेकंड टिप हो गई। दोस्तों यहाँ पर थर्ड है इंटरव्यू में कम्युनिकेशन के। सो दोस्तों इंटरव्यू में आपका कम्युनिकेशन नेक्स्ट लेवल होनी चाहिए। अगर आप अ ब ट ऐसे रुक रुक के बातें करते हो तो इंटरव्यूअर का इंटरेस्ट चला जाएगा। एंड कम्युनिकेशन बहुत मैटर करता है। एंड uh, जो कॉमन आंसर्स होते हैं उसको इग्नोर कीजिए, क्योंकि इंटरव्यू में फिक्स्ड क्वेश्चंस पूछ रहे हैं accenture वाले। बस दस क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट के बारे में पूछते हैं, इंट्रोडक्शन के बारे में पूछते हैं, वीकनेस एंड स्ट्रेंथ्स के बारे में पूछते हैं, उसके बाद least and most favourite subject के बारे में पूछते हैं, difficulties faced in your projects के बारे में पूछते हैं। बस इतने ही क्वेश्चन है जो फिक्स्ड क्वेश्चन सबको पूछ रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो लोग बहुत ज़्यादा पैरामीटर्स को एनालाइज करते हुए आपका सिलेक्शन कर रहे हैं, जिसमें आपका एग्जाम हो गया, आपका क्रिटिकल सेक्शन का जो भी एग्जाम में एप्टीट्यूड का क्रिटिकल सेक्शन होता है ना, उसके रिस्पॉन्स के बारे में हो गया, एंड देन आपका सूडो कोड, देन आपकी कोडिंग, ये सब कुछ एनालाइज करके स्कोर जनरेट करके आपका सिलेक्शन हो रहा है। ये हो गया दोस्तों थर्ड रीजन। अब बात करते हैं दोस्तों फोर्थ रीजन की। आपका जो भी इंटर्नशिप है वो टॉप कंपनी में अगर अच्छे से है तो दोस्तों सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा है। उसके साथ अगर आपने अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाए हैं तो दोस्तों सिलेक्शन चांसेस भी ज़्यादा है। अगर आपने रेगुलर मैनेजमेंट सिस्टम वाले अगर प्रोजेक्ट बनाए हैं ना तो दोस्तों प्लीज़ उसको ऐड मत कीजिए। अगर आपके पास दूसरे प्रोजेक्ट नहीं है तो ठीक है, लेकिन अगर है अच्छे से प्रोजेक्ट्स है, डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम के हो गए, मशीन लर्निंग एंड दोस्तों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डीप लर्निंग के बारे में प्रोजेक्ट्स है, तो प्लीज़ उसको इंप्लीमेंट कीजिए, एक्सप्लेन कीजिए। And your project must and should be problem solving. भाई ऐसा नहीं है कि भाई उसका ऑलरेडी सोल्यूशन है एंड आप भी उसका एक सोल्यूशन बना रहे हो प्रोजेक्ट बना के, कोई मायने नहीं रखता, कोई भी पॉइंट नहीं रखता ए accenture के इंटरव्यू के लिए, ठीक है। क्योंकि अगर आपके प्रोजेक्ट्स बस नॉर्मली है जो दुनिया में ऑलरेडी भरे पड़े हैं, गिटहब पे भरे पड़े हैं, वही प्रोजेक्ट आप निकाल के फिर से एक्सप्लेन कर रहे हो तो कोई पॉइंट नहीं बनता। प्रोजेक्ट्स आपके खुद के होने चाहिए, यूनिक होनी चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग होनी चाहिए, लेटेस्ट ट्रेंडिंग Technology के ऊपर बना हुआ होना चाहिए। समझ गए प्रोजेक्ट्स के बारे में, इंटर्नशिप्स के बारे में, तो ठीक है। देन फिफ्थ टिप है दोस्तों कॉमन एंड बोरिंग आंसर्स। इसका मतलब यही है कि जो टेन क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं accenture के इंटरव्यू में, सब लोग सेम टाइप के क्वेश्चंस आंसर कर रहे हैं इंटरव्यू को। दोस्तों देखो 80 टू 90,000 स्टूडेंट्स का इंटरव्यू हो रहा है accenture में, सब लोग सेम क्वेश्चंस को रिपीट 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 बताओगे तो भाई इंटरव्यूअर पक नहीं जाएगा क्या? उसका दिमाग खराब नहीं होगा क्या? भाई वही सुनना है, वही ब्ला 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 सुनना है। कुछ इंटरेस्टिंग होनी चाहिए, कुछ ट्विस्टी होनी चाहिए, कुछ मज़ा आना चाहिए यार इंटरव्यूअर को भी इंटरव्यू लेने के लिए, भाई क्या बंदा है ऐसा बोलना चाहिए। बंदा है बोलने का तो सीन ही कमी है, क्योंकि गर्ल्स को तो ही हायर कर रहा है interviewer, and not only interviewer यार, accenture ओनली गर्ल्स को रिप्लाई कर रहा है, पता नहीं बॉयज़ को कब रिप्लाई आएगा। By the way I am not opposite to particular gender, मैं बस कंपनीज में फेयर सिलेक्शन चाहता हूँ एंड जिसका टैलेंट है वो ऊपर जाने की ही कोशिश करता हूँ। ऐसा नहीं कि भाई इसी सिस्टम में रिजर्वेशन आ जाए फिर बोलेगा कि सीट फुल है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट सिक्स्थ ऑप्शन है, ऑब्वियसली अगर आप एक लड़की हो तो ऑफर लेटर आने के चांसेस ज़्यादा है। एंड दिस इज़ नॉट कि भाई uh, लड़कों को नहीं आएगा, लड़कों को भी आएगा, लेकिन uh, जब उनको इंटरव्यू चांस मिलेगा। अगर नहीं मिल रहा तो आने के ऑफर लेटर कैसा आएगा विदाउट इंटरव्यू नहीं आएगा ना। तो ठीक है, आ, लड़कों की भी एग्जाम होंगी अक्टूबर ट्वेंटी के बाद, उनको एग्जाम्स के मेल देखने के लिए मिलेंगे। कुछ डाउट्स है Instagram पे मुझे आप पिंग कर सकते हो। एंड ये जो भी मैंने वीडियो बनाया है विदाउट कट वन कट में, क्योंकि मैंने बहुत दिनों से डेटा एनालाइज कर रहा हूँ, बहुत कुछ एक्सपीरियंस आ रहा है, तो सब कुछ मैं इस वीडियो में लगाया हूँ। सो आई होप आप अंडरस्टैंड करोगे इस वीडियो का जो भी डेटा है सब कुछ। कुछ भी डाउट्स है भाई कमेंट कर देना, वीडियो से कुछ भी हेल्प मिला है या कुछ रिलेट कर पा रहे हो चीज़ें या कुछ डाउट्स पूछना चाहते हो तो दोस्तों आप प्रीमियम सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो वन इस टू वन गाइडेंस का, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने के लिए मिलेगी। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए आपके जितने भी प्लेसमेंट ग्रुप्स है उसमें एंड आपके जो क्लोज्ड वन फ्रेंड्स है उनको। एंड प्लेसमेंट ग्रुप में शेयर करोगे आपका दोस्त सिलेक्ट हो जाएगा। अगर आप दोस्त सिलेक्ट होना नहीं चाहते तो ठीक है, आपके बस क्लोज फ्रेंड्स को ही सेंड कर देना, क्योंकि आजकल वही चल रहा है भाई, अगर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ उसका सिलेक्शन कैसा होगा। खुद को कंपेयर करने लगते हो यार हर बार, मुझे पता नहीं सब स्टूडेंट्स ऐसा क्यों करते हैं भाई, उसको कुछ नहीं आता या उस लड़की को कुछ नहीं आता, उसका कैसे सिलेक्शन हो गया, भाई मरने दे यार, वो उनका कैसा सिलेक्शन हो गया, उनका क्या हो गया। Please don't compare yourself with others, ठीक है। आ, बस आप सब अलग अलग होते हैं यार, पता नहीं उनका लक सही होगा, पता टैलेंट भी समटाइम्स मैटर नहीं करता, लक मैटर्स करता है, क्योंकि बोलते हैं टैलेंट मैटर्स भाई, समटाइम्स लक आल्सो मैटर्स। ज़्यादा बोलने की कोशिश नहीं करूँगा, ठीक है, मेरा भी दूसरा काम है, जाना पड़ेगा। Bye bye.